सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सभी काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे एंड बढ़िया होंगे। तो फाइनली गाइस यहाँ पर और एक जो अपडेट है वो आ चुका है poco launcher का। अगर आपके पास पोको की कौन सी भी डिवाइस है, जैसे कि पोको एफ वन हुआ, Poco M two, Poco X two या फिर पोको सी थ्री भी अगर आपके पास डिवाइस है, तो इस अपडेट को एक बार डेफिनेटली आपके डिवाइस में इंस्टॉल करके देखना है आपको poco launcher के एक नए अपडेट को। तो ये जो अपडेट है, इस अपडेट के साथ क्या हमें कुछ नया देखने को मिल रहा है, कौन कौन से चेंजेस वगैरह देखने को मिल रहे हैं, सभी मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। मगर उससे पहले मेक श्योर अगर आप चैनल पर नए हो तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है। So without wasting any time let's get started. तो सबसे पहले अगर आप जाते हो यहाँ पर होम स्क्रीन पर एंड अगर आप यहाँ पर होल्ड कर के रखते हो तो आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि हमारे लॉन्चर की सेटिंग होती है। यहाँ पर अगर हम जाते हैं मोर के ऑप्शन में, तो मोर के ऑप्शन में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे जो कि poco launcher के ऑप्शंस होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि आप poco launcher को एज अ डिफॉल्ट सेट कर सकते हो, बैकग्राउंड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ यहाँ पर आइकॉन पैक्स आपको देखने को मिल जाती है एंड जो लेआउट है उसको आप कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो। ये सभी ऑप्शंस आपको डेफिनेटली प्रीवियस वर्जन में भी देखने को मिल रहे थे poco launcher के। यहाँ पर आपको ऑप्शंस में कुछ भी चेंजेस वगैरह तो देखने को नहीं मिलेंगे, बट ये जो अपडेट है एक लेटेस्ट अपडेट है poco launcher का, जिसमें आपको जो बग्स थे उनको मिनिमल किया है, उनको फिक्स किया है काफ़ी हद तक। तो इसको आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। अगर प्रीवियस वर्जन में आपको कुछ यहाँ पर बग्स वगैरह देखने को मिल रहे थे आपके डिवाइस में, आप इंस्टॉलेशन काफ़ी नॉर्मल से आपको नॉर्मली इंस्टॉल करना है, बट अगर आपको यहाँ पर ऐप नॉट इंस्टॉल का एरर देखने को मिल जाता है तो आपको जो प्रीवियस वर्जन है poco launcher का उसको सिंपली अनइंस्टॉल कर देना है, उसके बाद में जो नया वर्जन है उसको इंस्टॉल करना है। सो अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हो एंड आपके डिवाइस में इसको इंस्टॉल करके देखना चाहते हो तो लिंक आपको उसके कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगी, वहाँ पर मैंने कमेंट को पिन किया है, जाओ और चेकआउट करो, आपके डिवाइस में डाउनलोड करो एंड बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में क्या आपको बग्स वगैरह थे वो सभी यहाँ पर फिक्स हो चुके हैं।